बोलो हरी हरी बोलो रादे रादे जी तो मेरी आगे की जो क्लिपसे वो डिलीट हो गई है मैं फिर से आपके साथ शेयर करूंगी और मैं बता दू मैंने इसमें जीरा उसके बार में टमाटर और थोड़ी सी लाल मिर्च और पिंच मैंने हल्दी डाली थी जब टमाटर लुए ज़रूत में यह सब खुली आंच पहाते है झाल और यह देखे जब बहुत अच्छे से पक जाएगा इससे बिलकुल अच्छे से हमें पका लेना है उसको चलाके हम अच्छे से पकाने के बाद फिर ना लेंगे इसे अपनी मेक्रोनी और यह देखें अब मैं इसमें मैं प्रॉनी एड़ कर देखे हूं यह हमारा तो प्रभू माता रानी का भूख बन रहा है वाद तो आ नहीं है और अब हम इसे खाय प्लाइन पे बहुत अश्य से खाय कर लेंगे हमारी मैप्रॉनी रेडी है इस तरीके से हमें डगते नहीं तो चलिए मिलते हैं भूग लगाने पे हरी बोल मारा भूग तयार है यह रग दिया मैंने तुलसी दल तो चलिए लगाते हैं प्रभू को भूग मिलते हैं भूग लगाने पे हरी बोलो रादे रादे जी हरी बोलो हरी हरी बोलो रादे रादे जी तो हमारे लड़ू लाडो कनेया जी लड़ लाडो सबका भूग लग चुका है सभी लोगों का भूग लग चुका है और अब मेरे लड़ू लाडो कनेया जी केशो और ला रहे हमारे मुरारी जी और आप लोगों से एक हाँ जोड़के विनम्र विन्ती है जबी भी प्रभु को भोग लगाईए ना जबी भी आप भाया को मातारानी को हमारे प्रभु को भोग लगाईए आप लोग इतने भाव से भोग लगाईए प्रभु इतने द्यालू है इतने दिनानात है हमारे प्रभू व्रिंदावन से बरसाना से मातारानी भोग लगाने हमारे घर आते हैं इतने भाव से भोग लगाईए कि बस प्रभू भोग देखते ही द्रिश्य भोग ही प्रभू लगाते हैं और द्रिश्य भोग लगाने के बाद प्रभू इतने भाव से भोग लगाने के बाद भी हमारे घर पे ही रह जाए। और बहुत भक्ती भाव से भोग लगाया करिये। साकषात हमारे भहिया मातारानी हमारे भिः Agreed भोग लगाने व्रिंदावन से आते हैं जहां पर भी भक्ती ने सक्चे दिल से पुकारता हैं। कितने दयालू है हमारे प्रभु हमारे दीनानाद अब मेरे लड़ू लाड़ो कनया जी केशव लाड़ो करेंगे विश्राम मिलते हैं शाम को हरी बोलो हरी हरी बोलो राधे राधे जी